लॉन्ग वीडियोस डालिए आप चैनल पर, चाहे शॉर्ट वीडियो डालिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और मैं कह रहा हूं, चुटकियों बजा के कह रहा हूं कि आने वाले दिनों में YouTube आपके लॉन्ग वाली वीडियोस को भी आपके जो सब्सक्राइबर्स जो आपके किससे शॉर्ट वीडियोस से आए हैं उनको भी रिकमेंड करेगा। बात समझ रहे हो आप? ये आपके लिए खुशखबरी है, आपको अलग चैनल बनाने की जरूरत नहीं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना। आपकी सबसे बड़ी गलती होती है वीडियो अच्छी लगती है लेकिन फिर भी लाइक नहीं करते हो ना चैनल को सब्सक्राइब करते हो। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। यूट्यूब तो पगला गया भाई, सिंपल सी बात है, अब वो पागल हो चुका है और डे बाय डे कुछ ना कुछ नई चीज कर रहा है। लेकिन इस बार आपके लिए, अपने क्रिएटर के लिए एक बहुत अच्छी चीज की है जिसका काफी दिनों से इंतजार था और यह बहुत पहले होना चाहिए था। आपके लिए एक Good Newsc है, अगर आप लॉन्ग और शॉर्ट दोनों वीडियोस पे काम करते हैं तो आपको अब दो चैनल बनाने की जरूरत नहीं है, आप एक ही चैनल पर सब कुछ कर सकते हैं। तो वो कौन सा अपडेट है, वो कौन सा फीचर आने वाला है और यूट्यूब आखिर अब क्या करने वाला है, अपने क्रिएटर के चैनल को कैसे बूस्ट कराने वाला है, वो तरीका आज मैं आपको समझाने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंशु मौर्य और आज आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों, अभी तक यूट्यूब पर अगर आप अपने चैनल पर लॉन्ग वीडियोस और शॉर्ट वीडियो डालते थे, मेरी बात को गौर से समझना, अगर समझ गए तो शायद आज के बाद से अब कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और ये अपडेट आ चुका है, आपको यहां पर दिखाना चाहूंगा। अभी तक यूट्यूब पर जब आप वीडियो डालते थे, ठीक है, ये जो नया अपडेट आया उसको पहले दिख, दे, दिखा देता हूं, फिर आगे बताता हूं इसका फायदा क्या होने वाला है आगे। आप देख सकते हैं यहां पर कि यहां पर एक पहला टैब है होम, दूसरा है वीडियोस, तीसरा है शॉर्ट और चौथा है लाइव, और इसके बाद पांचवा है playlist, community, channels and about section. तो आप देख सकते हैं यहां पर कुछ चीजें इंक्रीज कर दी गई हैं। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं, पहला यहां पर वीडियोस का जो सेक्शन है पहले एक होता था, लेकिन अब यहां पर वीडियोस को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। पहला पार्ट हो गया वीडियोस, दूसरा हो गया आपका Shorts और तीसरा हो गया लाइव। अब इससे फायदा क्या होने वाला है वो मैं आपको बताता हूं। आपको मेरी बात को गौर से समझना है। अभी तक क्या होता था कि जैसे कि आप YouTube पर काम करते हैं तो जब मन होता है आप शॉर्ट डाल देते हैं, जब मन होता है लॉन्ग डाल देते हैं, डालते हो ना, सभी डालते थे और ज्यादातर 95 के परसेंट क्रिएटर यही करता था। तो क्या होता था कि अगर आपकी शॉर्ट वीडियो Viral होती थी तो उसकी जो सब्सक्राइबर्स आप मिलते थे आपको, आपके 2000 3000 सब्सक्राइबर मिलते थे, तो यूट्यूब क्या करता था, अभी तक आपकी जो लॉन्ग वीडियोस अगर आप उन पर डालते थे तो उन सब्सक्राइबर तक वो नहीं भेजता था, नहीं भेजता था। वो सिर्फ आपके शॉर्ट वीडियोस पे आपकी वीडियो चलती थी, वही शॉर्ट वीडियो के ही रिकमेंड करता था। लेकिन आज मैं आपको बता रहा हूं, अब ऐसा नहीं होने वाला है। अब यूट्यूब बहुत बड़े चेंजेसमेंट के अब यूट्यूब बहुत बड़े चेंजमेंट की ओर चल रहा है, क्योंकि उसकी अब वाट लग रही है। उधर Facebook ने अपने short ad on reels on कर दिया, Facebook लॉन्ग वीडियोस पे पैसा दे ही रहा है, अब उधर टिकटॉक वाट लगाए पड़ा है। तो अब यूट्यूब क्या कर रहा है कि अब आपको अलग चैनल बनाने की नहीं जरूरत है। अब आपके जो चैनल का जो स्ट्रक्चर था पहले काफी गंदा दिखता था, प्रॉपर वे से समझ नहीं आता था कि किसी में लॉन्ग पड़ा है किसी में शॉर्ट पड़ा है, वो पता नहीं कैसे कैसे दिखता था। तो अब वो क्या कर रहा है कि आपको लॉन्ग वीडियोस डालिए आप चैनल पर, चाहे शॉर्ट वीडियो डालिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा आने वाले दिनों में। अभी तो फिलहाल में ये चीजें पहला स्टेज चल रहा है। पहले स्टेज में इसने ये फीचर्स ला दिया कि अब लॉन्ग वीडियोस जो होंगी वो वीडियो जो सेक्शन है वो अलग होगा, शॉर्ट वीडियोस का अलग होगा, और लाइव जो आप करते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं उसका अलग होगा। अब यहां पर फायदा क्या होगा, पहले क्या होता था जब कोई नया क्रिएटर आता था आपके चैनल पे तो शॉर्ट वीडियोस दिखती थी आपको, नीचे चैनल पे क्लिक किया तो शॉर्ट वीडियो दिखती थी। जब वो वीडियोस के सेक्शन में जाता था तब लॉन्ग वीडियो दिखती थी। तो इससे क्या होता था कि आपका जो लॉन्ग शॉर्ट का मिक्सअप होता था वो चैनल का जो स्ट्रक्चर है, थीम है, बिल्कुल घटिया दिखती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब आप खुद देख सकते हैं यहां पर ये अभी कुछ कुछ फोन पे आया है और बहुत जल्दी सभी पे आ जाएगा, सभी के चैनल पे आ जाएगा। जिससे क्या होगा कि अब लॉन्ग वीडियोस जो आप डालेंगे अपने चैनल पर, जब भी कोई नया व्यूअर, नया सब्सक्राइबर, नया नई ऑडियंस आपके चैनल को विजिट करेगी, वो सिर्फ पहले आपके लॉन्ग वीडियोस को ही देखेगी। आपके होम पेज पे भी आपकी लॉन्ग वीडियोस होंगी, इसके बाद वीडियोस के सेक्शन में आपके सिर्फ लॉन्ग वीडियोस होंगी। और अगर उसको शॉर्ट देखना है आपका तो फिर वो लॉन्ग उसमें जाएगा शॉर्ट वाले सेक्शन पे। अगर उसको लाइव स्ट्रीमिंग चेक करनी तो वो जाएगा लाइव स्ट्रीमिंग सेक्शन पे। अब एक बेनिफिट यहां पर हो गया आपका। अगर आप दो चैनल, अभी तक मैं बोलता था दो चैनल बनाइए, एक शॉर्ट करिए, क्योंकि अभी तक यूट्यूब सजेस्ट ही नहीं करता था आपके लॉन्ग वीडियोस को शॉर्ट वाले सब्सक्राइबर के पास। लेकिन आने वाले दिनों में फर्स्ट स्टेज में इसने ये चेंजेस किया, और मैं कह रहा हूं, चुटकियों बजा के कह रहा हूं कि आने वाले दिनों में यूट्यूब आपके लॉन्ग वाली वीडियोस को भी आपके जो सब्सक्राइबर्स जो आपके किससे शॉर्ट वीडियोस से आए हैं उनको भी रिकमेंड करेगा। बात समझ रहे हो आप? ये आपके लिए खुशखबरी है, आपको अलग चैनल बनाने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहां पर कुछ पॉइंट्स को आपको ध्यान पे देना है कि हमें किस टाइप के वीडियो डालनी। देखिए, आपको सबसे पहले लॉन्ग वीडियो अपलोड करनी है अपने चैनल पर, मेरी बात को समझना, लॉन्ग वीडियो अपलोड करनी है, ठीक है। लॉन्ग वीडियोस आपको पता है कि यूट्यूब पहले से लॉन्ग वीडियोस पे ही चल रहा था, वो तो शॉर्ट बीच में आ गया, घुस गया टिकटॉक की वजह से, तो शॉर्ट बाद में आए। अब जब आप लॉन्ग वीडियो अपलोड कर देंगे, आप पूरी वीडियो अच्छे से बना के थंबनेल टाइटल अपलोड कर दीजिए। अब आप उसी वीडियो से आप कुछ शॉर्ट वीडियो क्रिएट कर लीजिए। बात समझ रहे हो मेरी बात को?
दिमाग में आया कुछ? नहीं आया हो तो मैं बता देता हूं आपको। आप क्या करिए, लॉन्ग वीडियो अपलोड कर दिया, अब उसी लॉन्ग वीडियो से आप उसको कौन सा, ये जो रेशियो होता है ना पोर्ट्रेट मोड वाला, अब उसको शॉर्ट वीडियो को क्रिएट कर दीजिए। चाहे उसको आप अलग ऐप से क्रिएट करिए जो आप जिस ऐप से आपने बनाया है, या फिर आप यूट्यूब से ही आप उसको क्या कर सकते हैं, आप ट्रिम कर सकते हैं उस वीडियो के पार्ट को, थोड़े से जो मेन पार्ट है उसको आप लगा सकते हैं। मेरा सजेशन होगा कि आपको उसी वीडियो से ऐसे कट नहीं करना है यूट्यूब के अंदर, आप अलग से उसी वीडियो का इस्तेमाल करके छोटी छोटी क्लिप करके एक शॉर्ट वीडियो क्रिएट करिए और उस पर वॉइस ओवर दे दीजिए, वॉइस ओवर दे दीजिए। आपका वीडियो एक बार वीडियो आपकी बनी, मैंने आपको बार बार नहीं करनी, वीडियो आपकी एक बार बन गई, उसी को शॉर्ट में आपने वॉइस ओवर करके आपने दन दे आपने क्रिएट कर दिया और उसको आप शॉर्ट में अपलोड कर दीजिए। और उस वीडियो में बोलना है आपको कि जो मेरी ये शॉर्ट शॉर्ट वीडियो है, अगर आपको इस, इसका प्रोडक्ट का या फिर जो भी चीज आप बता रहे हो उसका फुल वीडियो चाहिए, फुल डिटेल में चाहिए, तो मेरे चैनल पे जाइए, वहां पर वीडियोस मैं अपलोड कर चुका हूं। बात समझ रहे हो आप? लेकिन सबसे पहले आपको लॉन्ग वीडियो डालनी होगी उसकी, और आप इस तरीके से अपने लॉन्ग वीडियो वाले चैनल पे काम कर सकते हैं। और लाइव आते हैं तो उसका सेक्शन ही अलग होगा। तो आपके लिए Good News's मैं आपको बता रहा हूं, अब आपको अलग चैनल बनाने की जरूरत नहीं है। और आगे आने वाले दिनों में मैं गारंटी देता हूं कि यूट्यूब आपके शॉर्ट वाले जो सब्सक्राइबर्स हैं उन तक आपके लॉन्ग वीडियोस भी सजेस्ट करेगा, रिकमेंडेशन में भेजेगा हंड्रेड परसेंट। तो आज से अपने चैनल पर एक प्रॉपर वे से काम करिए जो मैं आपको समझा रहा हूं, ठीक है। ये नहीं कि कुछ जो भी मन चाहा किसी का भी उठाया और चांप दिया। जिस भी लाइन पे काम करें, अगर आप शॉर्ट शॉर्ट ही डाल रहे हैं और आपको लगता है कि बीच बीच में आप लॉन्ग डाल रहे हैं तो भी कर सकते हैं। आप शॉर्ट क्रिएट कर रहे हैं, आप फैक्ट के वीडियो बना रहे हैं, आप एंटरटेनमेंट कर रहे हैं, आप लोगों को कॉमेडी हंसा रहे हैं, लोगों को एजुकेट कर रहे हैं, उस तरीके के शॉर्ट क्रिएट कर सकते हैं। आप बैकग्राउंड म्यूजिक लगा के डांस कर रहे हैं, आपको डांसिंग का शौक है, वो भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। अपनी फेस वैल्यू बनाइए, जब तक फेस वैल्यू नहीं बनाएंगे तब तक वही लोग आपके जाके चैनल पे जो अब आप पहले फेस वैल्यू बना लिया आपने, आपने लॉन्ग वीडियोस में काम करके, ठीक है, शॉर्ट वीडियो पे काम करके वीडियो Viral होगी, इसके बाद आप उसी चैनल पर लॉन्ग वीडियो अपलोड कर सकते हैं, लाइक ब्लॉगिंग, लोग आपको देखने आएंगे। लेकिन वीडियो में जैसे आप बोल रहे हैं, लॉन्ग वीडियो बनाने के बाद जब आप शॉर्ट वीडियो क्रिएट करें, वहां पर यह जरूर बोलना है, जो भी आप एजुकेशनल कंटेंट डाल रहे हैं, जो भी चीजें आप बता रहे हैं, कि हमारी फुल वीडियोस हमारे चैनल पर है, जिससे ऑडियंस आपके चैनल पर जाएगी। या फिर अगर नहीं भी जाती है तो आने वाले दिनों में यूट्यूब के जो कुछ चेंजेस करने वाला है, स्टेज चल रही है, सेकेंड स्टेज आने वाली है, जिस पर अब यह जरूर हो जाएगा कि वो लॉन्ग वीडियोस भी आपके शॉर्ट वाले सब्सक्राइबर तक भेजने की रिकमेंड करेगा। हंड्रेड परसेंट मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि यूट्यूब देख रहे हो डे बाय डे कुछ ना कुछ चेंजेस कर रहा है।
क्योंकि उसकी बाट लगी है। कैसे भी करके मेरे प्लेटफॉर्म से लोगों को इधर उधर ना जा पाए, वो इसी प्लेटफॉर्म पे काम करे तो वो अब आपको सपोर्ट करेगा। नए क्रिएटर को जो लोग लॉन्ग शॉर्ट मिक्स करते हैं उनको सपोर्ट करेगा, ये मैं गारंटी देता हूं। तो लॉन्ग शॉर्ट पे काम करने वालों आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। और ये जो फीचर दिया है टैब का सेक्शन अलग अलग कर दिया ना, बहुत अच्छा किया। इस चीज से मैं खुशी हूं कि जो क्रिएटर मिक्सअप कंटेंट डालते थे एटलीस्ट उनको कुछ करने नहीं पड़ेगा। शॉर्ट वाली शॉर्ट पे जाएंगी, लॉन्ग वाली लॉन्ग पे जाएंगी। तो दोनों चैनल दोनों कैटेगरी पे आप काम करिए, लॉन्ग और शॉर्ट वीडियो, लेकिन प्रॉपर वे से करिए जो मैंने आपको समझाया। अगर आप ब्लॉगिंग कर रहे हैं तो ब्लॉगिंग पहले फुल डालिए, इसके बाद शॉर्ट वीडियो उसी का मिनी ब्लॉग बना के डाल दीजिए वॉइस ओवर करके। बात समझ गया? फुल व्लॉग देखना है तो हमारे चैनल पर वीडियो है, जाके जरूर चेक करें। तो इस तरीके से आपको वॉइस ओवर करके अपने शॉर्ट और लॉन्ग पे काम करना है। मेरी बात को आप समझ गए होंगे। जो लोग नहीं समझे दोबारा फिर से रिपीट करके एक बार देख लेना। बात समझ गए? मुझे पता है कि आप लोग जल्दबाजी में वीडियो को ऐसे करके बढ़ा बढ़ा देखते हो, मेहनत मेरी होती है, मैंने आपको समझाया उस तरीका सही है, इसी से काम करेंगे तो शायद आपका मन करता है कि शॉर्ट वीडियो डालने का, मैं मना नहीं कर रहा हूं, आप डालिए, बेशक आप डालिए, शॉर्ट में रीच आती है, लेकिन उसको सही तरीके से डालने की कोशिश करिए। आप रेसिपी का बना रहे हैं, आप ब्यूटी का बना रहे हैं, जो भी आपका है उसका आप शॉर्ट एक अच्छे से वॉइस ओवर करके आप क्रिएट करिए, जिससे लोगों को एंगेजमेंट, लोगों, लोग आपको एंगेज करें। अगर आपने अपने शॉर्ट वीडियोस पे 90% एंगेजमेंट कर लिया, भाई 100% आपकी वीडियो वो Viral होगी। आज नहीं, आने वाले दिनों में व्यूज आएंगे। जरूरी, अब जरूरी नहीं है कि अभी नहीं चली तो कल नहीं चलेगी। भैया ये वीडियो है, ये एक यूट्यूब प्लेटफॉर्म है, कब आपकी वीडियो को लोग पसंद करने लगे, कब उसमें एंगेजमेंट देने लगे, आपको कुछ नहीं पता। बात समझ गए? तो यूट्यूब पर यही होता है, वीडियो तो हम डाल देते हैं, पड़ी है, अब क्या पता कब कौन से एल्गो में हमारा वीडियो ऑडियंस के सामने आया, लोगों को पसंद आया, वो चलने लगा। तो यही होता है। तो लेकिन अपना जो काम है आप प्रॉपर वे से करेंगे तो ही आप सफल होंगे, तो ही आप दोनों टाइप से पैसा कमा पाएंगे। देखिए जैसे लॉन्ग वीडियोस का जो सेक्शन है, 4000 घंटे चाहिए, 1000 सब्सक्राइबर चाहिए। अगर वो पूरा हो जाता है तो उससे मोनेटाइज करा लीजिए। आने वाले दिनों में अब 10 मिलियन व्यूज चाहिए आपको शॉर्ट वीडियो में, 1000 सब्सक्राइबर चाहिए। अगर मिलियन व्यूज आ जाते हैं तो भी आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोनों आपको टाइप तो मिल गए ना, अब आप काम करिए, दोनों पे काम करिए, किसी पे भी किस्मत चमक सकती है, लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी। उम्मीद करेंगे कि जो मैं आपको बताने वाला था आपके भेजे में कुछ ना कुछ घुसा होगा। अगर नहीं घुसा है तो फिर यूट्यूबर नहीं बन पाओगे। घुसेरो उसको और अच्छे से फिर से वीडियो वॉच करो अगर समझ में नहीं आया है। बात समझ गए? जय हिंद, वंदे मातरम।